हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम हमारा इंग्लिश का चैप्टर 1.3 जो है autobiography of a great Indian bustard, इसका हम क्वेश्चन आंसर करने वाले, करने वाले हैं। इसका जो चैप्टर का एक्सप्लेनेशन है मैंने आपको करा दिया है, आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। तो आज मैं आपको इसका क्वेश्चन आंसर सारा समझाऊंगा हिंदी में, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना, ओके। तो यहाँ पर देखो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहले हमें मीनिंग्स, मीनिंग्स मतलब आपको मालूम शब्दार्थ। तो फर्स्ट क्या है, स्लिमर। स्लिमर मतलब क्या होता है, thinner in an attractive way, मतलब कि पतला सा थिनर, मतलब जो आकर्षित लगता हो हमें, ओके। सेकंड क्या, इंप्रेसिव। इंप्रेसिव मतलब क्या, अराउजिंग एडमायरेशन, मतलब कि आप बोल सकते हो जो तारीफ के लायक हो, एडमायर करने वाला हो, ओके। और यहाँ पर देखो थर्ड क्या, बेरीज। बेरीज मतलब क्या, small fruits that grow on bushes, मतलब कि छोटे छोटे फ्रूट जो बुशेज में, झाड़ियों में होते हैं। फोर्थ क्या, बीटल। बीटल मतलब क्या, an insect often large and black with a hard case on its back and wings above. क्या बोले, एक एन इंसेक्ट मतलब एक कीड़ा जो बड़ा और काला सा होता है और उसके पीठ पर क्या एकदम हार्ड शेल रहता है, आप बोल सकते हो, और उस पर विंग्स रहते हैं, पंख रहते हैं, ठीक है। बीटल आपने देखा होगा, काला सा होता है बीटल, ओके। अब देखो फिफ्थ क्या है, यहाँ पे फिफ्थ में हमें दिया गया है गल्पिंग। गल्पिंग मतलब क्या, सॉल्विंग क्विकली, मतलब कि जल्दी से निगलना। इसका पाउच। पाउच मतलब क्या, a sort of bag, a pocket like space, मतलब कि एक तरीके का बैग, एक पॉकेट समझ लो। जैसे कि कोई कोई चिड़िया के गले के नीचे आप देखते होगे थोड़ा थोड़ा सा छोटा सा पाउच जैसा रहता है, उसको बोल रहे हैं, ओके। सेवन क्या, अ रिजोनेटिंग साउंड, मतलब क्या, a loud deep and clear sound that continues for a long time, मतलब कि एक, एक बहुत ही ज़्यादा तेज़ और डीप और एकदम क्लियर आवाज़ जो बहुत लंबे समय तक चलती रहे, ठीक है। एट्थ क्या, पफ्ड आउट फ्रेज। तो पफ्ड आउट मतलब क्या होता है, मेड बिगर एंड राउंडर, मतलब कि जो बड़ा सा और राउंड हो, गोल हो, ठीक है। नाइन्थ क्या, कॉक्ड अप। कॉक्ड अप मतलब क्या, रेज्ड, मतलब कि उठा हुआ। आगे देखो क्या आप, आपको अभी टेंथ में क्या है, यहाँ पे टेंथ में आपको बोला प्रेडेटर्स। प्रेडेटर्स मतलब क्या, animal that hunt, kill and eat other animals और their eggs, मतलब कि ऐसे जानवर जो दूसरे जानवरों का शिकार करते हो और उन्हें मारकर खाते हो, दूसरे जानवरों को या तो उनके अंडे को, ओके। कोई भी जानवर अगर दूसरे जानवर को का मारकर शिकार करता है और उसे खाता है, या तो कोई जानवर के अगर वो अंडे खाता है तो उसे हम प्रेडेटर बोलते हैं। इलेवेंथ में क्या है आपको, स्वामिंग। स्वामिंग मतलब क्या होता है, वेरी फुल ऑफ समथिंग, मतलब कि बहुत ज़्यादा भरा हुआ आप बोल सकते हो। ट्वेल्थ क्या, अपील। अपील मतलब क्या, रिक्वेस्ट, प्ली, मतलब कि रिक्वेस्ट करना, विनती करना, विनती करना, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पर। क्या है हमें क्वेश्चन नंबर टू में, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। यहाँ पे हमें सारे क्वेश्चन के आंसर देना है, जवाब देना है। पहला क्या है, describe the appearance of the great Indian bustard. क्या बोल रहे हैं, कि जो ग्रेट इंडियन bustard है उसका अपीयरेंस कैसा है, वो दिखती कैसी है, तो वो हमें पूरा डिस्क्राइब करने बोला गया है। तो आंसर में क्या है, the great Indian bustard can weigh up to 18 kilos and stand up to 4 feet in height. क्या बोल रहे हैं, जो ग्रेट इंडियन bustard है उसका वजन 18 किलो तक होता है और वो जब खड़ी, खड़ी होती है ग्रेट इंडियन bustard तो उसकी हाइट 4 फीट तक रहती है, मतलब करीब करीब आपकी जितनी हाइट रहेगी 4 फीट तक। It has a long white neck, brown wings, tall yellow legs and a black cap on its head. क्या बोला, जो ग्रेट इंडियन bustard है उसका, उसका जो, अ, गर्दन रहती है वो लंबी और सफ़ेद रहती है, उसके विंग्स ब्राउन रहते हैं और उसके जो पैर है वो येलो रहते हैं, मतलब पीले रहते हैं उसके पैर, और उसके सर पर एक छोटा सा काला कैप जैसा रहता है, आपने को देखा होगा, हमने जो चैप्टर में पढ़ा है उसमें। ओके, आगे क्या, the male has a well developed pouch attached below its neck. क्या बोले, जो मेल ग्रेट इंडियन bustard रहते हैं उनके गले के नीचे एक छोटा सा पाउच जैसा रहता है। The female is smaller and slimmer than the male and her neck is not white. क्या बोले, जो फीमेल इंडियन bustard है, अ, जो फीमेल ग्रेट इंडियन bustard है, उन, वो पतले और छोटे होते हैं और उनके जो, उनकी जो नेक रहती है, नेक जो गर्दन रहती है वो वाइट नहीं रहती है। ठीक है, जो मेल ग्रेट इंडियन bustard रहते हैं उनकी नेक वाइट रहती है और फीमेल की वाइट नहीं रहती है। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, describe the dance of the great Indian bustard. क्या बोल रहे हैं, जो ग्रेट इंडियन bustard वो किस तरीके से डांस करते हैं वो आपको बताना है। तो आंसर में क्या है, the great Indian bustard performs a wonderful dance. क्या बोल रहे हैं, जो ग्रेट इंडियन bustard है वो बहुत ही वंडरफुल, बहुत ही अच्छा डांस करती है। It first gulps air in its pouch and produces a resonating sound. क्या बोल रहे हैं, जो ग्रेट इंडियन bustard है क्या करती है, पहले हवा को अपने जो गले के नीचे पाउच रहता है उसके, उसमें भरती है और उसके बाद उसमें से आवाज़ निकालती है, बहुत ही अच्छी और ज़ोरदार आवाज़ निकालती है। It then dances with puffed out feather, cocked up tail and drop down wings. क्या बोले, उसके बाद ग्रेट इंडियन bustard अपने, अ, पफ्ड आउट फेदर, मतलब कि जो पंख उसका रहता है उसको ऐसे पंख को फुला लेती है, फुगा लेती है और उसके साथ वो डांस करती है। और डांस करते समय वो अपनी पूंछ को क्या करती है, ऊपर उठा लेती है और अपने विंग्स को नीचे की रहती है। ओके, अब देखो थर्ड क्या है, what is the special trick of the great Indian bustard. क्या बोले, जो ग्रेट इंडियन bustard है उसकी स्पेशल ट्रिक क्या है, कौन सी है खास उसकी ट्रिक कौन सी है। तो आपके आंसर में क्या लिखोगे, the egg of the great Indian bustard looks like a stone. क्या बोल रहे हैं, जो एग होता है, जो अंडा होता है ग्रेट इंडियन bustard का, वो किसके जैसे दिखता है, पत्थर जैसा दिखता है। This fools predators and protects the egg from enemies. क्या बोले, इसके कारण, क्योंकि उसका अंडा पत्थर जैसा रहता है, इसके कारण जो शिकारी रहते हैं उनसे, अ, उस अंडे की रक्षा रहती है और जो दुश्मन रहते हैं ग्रेट इंडियन bustard के, उससे भी उसकी रक्षा रहती है। ठीक है, आ, देखो पत्थर जैसा दिखता है तो जो, जो प्रेडेटर्स रहते हैं, जो जानवर अंडे खाते हैं दूसरे जानवरों के, तो वो लोग को लगता है अरे पत्थर है तो वो लोग कुछ करते ही नहीं है, तो इस तरीके से सुरक्षित रहता है इस ग्रेट इंडियन bustard के अंडे। This is the special trick. क्या बोले, यही है special trick great Indian bustard की। ओके, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 4 में।
क्वेश्चन नंबर फोर में देखो आपको क्या दिया गया है। Name the enemies of the egg and chick of the great Indian bustard. क्या बोल रहे हैं कि ग्रेट इंडियन bustard के जो एनिमी है, जो दुश्मन है, किस चीज़ के? ग्रेट इंडियन bustard के अंडे के और उसके बच्चे के जो दुश्मन है उनके बारे में बताओ। तो आप आंसर क्या में क्या लिखोगे? The enemies of the egg and chick of great Indian bustard are monitor lizards, foxes, dogs, pigs, snakes and eagles. क्या बोल रहे हैं कि जो ग्रेट इंडियन bustard के अंडे के और बच्चे के जो दुश्मन रहते हैं, जो उन्हें खाते हैं, वो कौन कौन है? मॉनिटर लिजर्ड है, फॉक्स मतलब लोमड़ी है, डॉग मतलब जो कुत्ते रहते हैं वो, पिग्स मतलब आपको मालूम है जो सुअर बोलते हैं वो, स्नेक्स मतलब सांप, ईगल मतलब ईगल आपको मालूम है चील जिसे बोलते हैं। तो ये सारे दुश्मन हैं ग्रेट इंडियन bustard के अंडे के और उनके बच्चों के, क्योंकि ये, ये सब उन्हें खा जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? You are going to meet a great Indian bustard very soon, prepare at least ten question to interview him. क्या बोल रहे हैं कि आप जल्द ही ग्रेट इंडियन bustard से मिलने वाले हो, चिड़िया से आप मिलने वाले हो, तो आप दस इंटरेस्टिंग क्वेश्चन तैयार करो जो आप उस चिड़िया से पूछोगे। तो आप किस तरीके से क्वेश्चन तैयार कर सकते हो? कुछ इस तरीके से। क्या देखो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या रहेगा? Hello there, congratulations for getting the status of the state bird of Rajasthan, how do you feel about it. तो देखो जैसे कि आपको पता है ग्रेट इंडियन bustard राजस्थान की स्टेट बर्ड है, तो आप कैसे क्वेश्चन पूछोगे? हेलो, आपको बहुत बहुत ज़्यादा मुबारकबाद हो, आपको बहुत बहुत मुबारक हो क्योंकि आपको राजस्थान का स्टेट बर्ड का स्टेटस मिला है। आपको कैसा फील हो रहा है ये स्टेटस मिलने के बाद, आपको ये पूछना है। फिर सेकंड क्वेश्चन क्या आप पूछ सकते हो, how did you feel when you did not become the national bird of India. और आप सेकंड क्वेश्चन क्या पूछ सकते हो कि जब आपको नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया नहीं बनाया गया तो आपको कैसा महसूस हुआ, क्योंकि नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया मोर को बना दिया गया था, तो आपको कैसा फील हो रहा है जब आपको नहीं बनाया गया। थर्ड क्वेश्चन क्या आप पूछ सकते हो, how humans do not know about you, why do you think this is so. क्या बोल रहे हैं, sorry, many humans do not know about you, why do you think this is so. और आप क्या क्वेश्चन पूछ सकते हो कि बहुत सारे इंसान आपके बारे में नहीं जानते हैं, तो आप ऐसा आपको क्यों लगता है कि नहीं जानते, क्यों नहीं जानते हैं, तो इसका आंसर आप ग्रेट इंडियन bustard से पूछ सकते हो। फिर फोर्थ क्या, how do you protect yourself from hunters. और आप क्या क्वेश्चन पूछ सकते हो कि आप अपने आप को हंटर्स से मतलब शिकारी से कैसे बचाते हो। फिर आप अगला क्वेश्चन क्या पूछ सकते हो, how do you think humans can help you to identify and avoid electric power lines. और क्या आप पूछ सकते हो कि आपको, आप क्या सोचते हो कि ह्यूमन आपको कैसी मदद कर सकते हैं, आपकी कैसी मदद कर सकते हैं इलेक्ट्रिक पावर लाइन जो लाइन के जो तार रहते हैं उससे बचने में। अगला क्वेश्चन क्या रहेगा, is your home being threatened in the name of progress. और आप क्या पूछोगे कि क्या आपका घर, आपका घर जो है उसको बर्बाद किया जा रहा है प्रोग्रेस के नाम पर, विकास के नाम पर, कि लोग जंगल काट रहे हैं और बोल रहे हैं हम डेवलपमेंट कर रहे हैं, हम विकास कर रहे हैं अपने देश का या अपने स्टेट का, तो आपका घर इससे बर्बाद हो रहा है, तो आप, आपको इसके बारे में क्या लग रहा है, क्या ये ऐसा हो रहा है। सेवन क्या, how will you, how will the environment be harmed if you become extinct. और आप क्या पूछोगे कि इन्वायरमेंट को, प्रकृति को कैसे नुकसान होगा अगर आप विलुप्त हो जाओ, इस दुनिया से गायब हो जाओगे, आपकी पूरी स्पीशीज।
एट क्वेश्चन है do you feel safe in the sanctuaries और आप क्या क्वेश्चन पूछोगे कि क्या आप सेंचुरीज में सेफ फील करते हो? सेंचुरीज मतलब एक ऐसी जगह जो गवर्नमेंट द्वारा सुरक्षित रहती है, वहाँ पर कोई भी शिकार नहीं कर सकता है इन चिड़िया का या कोई भी जानवर का, ठीक है? नाइन्थ क्वेश्चन क्या who else besides doctor Salim Ali is your friend और आप क्या पूछ सकते हो कि सलीम अली के अलावा आपका और कौन दोस्त है जो आपके बारे में आपकी केयर करता है? टेंथ क्या है? What else can be done by humans to help you और क्या क्वेश्चन रहेगा कि और क्या किया जा सकता है ह्यूमंस के द्वारा, इंसान के द्वारा, ताकि आपकी मदद हो। ठीक है? तो ये सारे क्वेश्चन आप पूछ सकते हो ग्रेट इंडियन bustard से। ओके अब देखो अगला क्वेश्चन क्या रहेगा। आगे देखो आपको यहाँ पे फोर्थ में क्या दिया गया है। फोर्थ में देखो आपको बोला write a letter to your friend about the great Indian bustard you may use the following points क्या बोले? आप एक लेटर लिखो अपने फ्रेंड को ग्रेट इंडियन bustard के बारे में बता बताते हुए और आपको ये पॉइंट यूज़ करना है। क्या? Why we need to protect the bird मतलब कि हमें उस बर्ड को प्रोटेक्ट क्यों करना है, उसकी रक्षा क्यों करना है? What what you plan to do to help the bird और आप क्या प्लान कर रहे हो उस बर्ड को बचाने के लिए? तो ये सब आपको कंसिडर करके लेटर लिखना है। तो आप कैसे लिख सकते हो देखो, पहले यहाँ पे आप एड्रेस लिख दो, आपका जो भी एड्रेस रहेगा यहाँ पे डाल दो और यहाँ पे आपका पिन कोड, फिर जाकर डेट, जिस डेट को आप लिख रहे हो। फिर यहाँ पे आप लिखो जो भी आपका फ्रेंड का नाम है, डियर नीना या तो डियर जो भी राज, राम, प्रतीक, जो भी आपका रहेगा यहाँ पे आप लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो आपको लेटर यहाँ से शुरू करना है। कैसे आपको शुरू करना है? पहले आप लिखोगे hi there, how are you, how are you your academic activities and social work. तो देखो यहाँ पे आप कैसे क्वेश्चन पूछोगे कि हाय देयर, आप कैसे हो और आपके एकेडमिक एक्टिविटीज़ जो है और काम है वो कैसे चल रहे हैं। Neena, you are an environmentalist and I remembered you when I was reading about the great Indian bustard. और आप क्या लिखोगे कि नीना आप एक इन्वायरमेंटलिस्ट हो, मतलब कि जो प्रकृति के बारे में, प्रकृति के लिए काम करते हैं, जानवरों की रक्षा करते हैं, इन्वायरमेंट की रक्षा करते हैं, आप वो एक हो। तो जब मैं ग्रेट इंडियन bustard के बारे में पढ़ रहा था तो मुझे आपका ख्याल आया। और देखो अभी आगे क्या है आपको, आगे क्या बोल रहे हैं, It is indeed shameful that this bird is soon going to become extinct and we, the city dwellers, are not doing much about it. क्या बोल रहे हैं कि, और देखो आप लेटर में क्या लिखोगे कि ये, ये बात बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक है कि जो बर्ड है, जो चिड़िया है ग्रेट इंडियन bustard, ये जल्दी विलुप्त हो जाएगी, दुनिया से खत्म हो जाएगी और हम लोग जो शहर में रहने वाले लोग हैं, हम लोग कुछ भी इसके बारे में नहीं कर रहे हैं। Every animal and bird is a part of the food chain and the loss of one species can cause untold damage to the environment. क्या बोल रहे हैं कि हर एक जानवर, हर एक बर्ड, मतलब हर एक चिड़िया हमारे फूड चेन का एक हिस्सा है और अगर इसमें से कोई भी स्पीशीज़ खत्म हुई तो ये हमारी प्रकृति के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक, हमारी प्रकृति के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। We have to protect the G I B, G I B मतलब great Indian bustard. We have to protect the G I B from hunters and from any type of development which harms it. और क्या आपको लेटर में लिखना है कि हमें ये जो ग्रेट इंडियन bustard है इसकी हमें रक्षा करनी पड़ेगी सारे जितने भी हंटर्स है, जो शिकारी है उनसे, और ऐसे कोई भी डेवलपमेंट जो विकास वाला काम हो उससे भी इनकी रक्षा करना है जिससे इन्हें नुकसान पहुँचे, ठीक है। बाकी क्या, on my part I would like to prepare posters, poems and drawings and put them up, put them up schools and other places so that people are aware of the threat. और देखो क्या आप लेटर में लिखोगे कि मैं अपनी तरफ से क्या करूँगा, एक पोस्टर प्रिपेयर करूँगा, पोएम लिखूँगा, ड्राइंग बनाऊँगा और उन्हें स्कूल में और दूसरी जगहों पर लगाऊँगा ताकि लोगों को इसके बारे में पता चले, लोगों, लोग जागरूक हो great Indian bustard के बारे में कि आज वो खत्म होने वाले हैं। I would like to organise and participate in elocution competition on the subject. और मैं एक पा-, एक ऑर्गेनाइज करूँगा, एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज करूँगा जिसमें लोग क्या करेंगे, स्पीच देंगे इस सब्जेक्ट के ऊपर, great Indian bustard जो खत्म हो रहे हैं उसके ऊपर। I would also like to go to sanctuaries to see the great Indian bustard for myself and try to help the authorities there, um, sorry, and try to help the authorities there in whatever way I can. I have made my parents too aware of what is happening. और क्या बोल रहे हैं देखो, और, अ, आप लेटर में क्या लिखोगे कि मैं जो great Indian bustard की सेंचुरीज है वहाँ पर मैं खुद जाऊँगा और वहाँ पर जो भी अथॉरिटीज़ हैं मैं देखूँगा कि उनको क्या मदद चाहिए, कैसे मदद चाहिए, मैं उनकी मदद करूँगा। और मैंने इसके बारे में अपने पेरेंट्स को, अपने माता-पिता को भी बता दिया है। And they are also ready to help out, और मेरे माता-पिता भी इस काम में हेल्प करने के लिए, मदद करने के लिए तैयार हैं। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, please let me know if I can join any association और N G O that works in this field. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि प्लीज़ मुझे, मुझे बताओ अगर कोई एसोसिएशन या तो एन जी ओ है जो ऐसी चिड़िया के लिए काम करता है, इनको बचाने का काम करता है, इनको कोई खतरा ना पहुँचे वो देखता है, तो अगर ऐसी कोई एन जी ओ या एसोसिएशन है तो मुझे बताओ, मैं उसको ज्वाइन करूँगा, उससे जुड़ूँगा। Hope to hear from your you soon, bye. और देखो आप आखिरी में क्या लिखोगे कि, कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आपसे मुझे जल्दी जवाब मिले, bye your loving friend X Y Z. यहाँ पे आपका आखिरी में आएगा कि योर लविंग फ्रेंड जो भी नाम रहेगा वो यहाँ पे आएगा। ओके, तो ये हमारा लेटर हो गया। अब आगे चलते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर 5 में आपको क्या बोल रहे हैं, यहाँ पर वहाँ यहाँ पे बोल रहे हैं with the help of the internet and other sources obtain more information about the critically endangered birds and animals in India. क्या बोल रहे हैं कि इंटरनेट की मदद से या तो कोई और भी सोर्स जहाँ से आप इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो उसकी मदद से आपको क्या करना है, आ, जो भी इंडेंजर्ड बर्ड्स और एनिमल्स हमारे इंडिया में उसके बारे में आपको लिखना है। Find the names of their sanctuaries, और वो कौन कौन सी सेंचुरीज में है वो आपको यहाँ पर लिखना है। सेंचुरीज मतलब क्या, जहाँ पर चिड़िया और जानवर सेफ रहते हैं, वहाँ पर ना कोई उनका शिकार कर सकता है, उन्हें कोई भी मार नहीं सकता है, ठीक है। तो आप आंसर पे क्या लिखोगे, some critically endangered birds and animals in India, मतलब कि कुछ, अ, जो इंडेंजर्ड, जो ऐसे बर्ड्स और एनिमल, ऐसी चिड़िया और जानवर जो इंडेंजर्ड होने वाले हैं, जिन्हें खतरा है, विलुप्त होने वाले हैं, उनका नाम क्या है, फॉरेस्ट आउलेट। ये फॉरेस्ट आउलेट जो जंगल में आउलेट रहते हैं वो, उल्लू जो रहते हैं वो, इंडियन वल्चर जो हमारे इंडियन वल्चर है, जो गिद्ध है वो, साइबेरियन क्रेन, और यहाँ पे क्या Deolali minnow, Asiatic cheetah, Himalayan wolf, Amboy toad, ये टोड, ये सब है हमारे इंडिया में है जो इंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, ठीक है। इन्हें विलुप्त होने का खतरा है, ये एकदम से ख़त्म हो सकते हैं, ओके। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको क्या बोल रहे हैं, यहाँ पर आपको बोले from pairs decide whether the following statements are those of a great Indian bustard और नॉट. क्या बोले, यहाँ पर जो हमें दिया गया है, यहाँ पे जो भी स्टेटमेंट दिया गया है इसमें से हमें पता करना है कि वो ग्रेट इंडियन bustard के बारे में है या नहीं है, यहाँ भी आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया हमें, यहाँ पे ग्रेट इंडियन bustard का अगर है तो आपको टिक करना है, अगर किसी और चिड़िया के बारे में बात हो रही है तो आपको यहाँ पे टिक करना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है, क्या है पहला क्या है हमारा, I am the heaviest flying bird in India. तो ये क्या है, ये ग्रेट इंडियन bustard के बारे में बात हो रही है, हमने चैप्टर में पढ़ा था, तो आपको ग्रेट इंडियन bustard में टिक कर देना है। बी क्या है, I am known as Maldhok और हुम in Marathi, I am known as Maldhok और हुम इन मराठी। तो ये किसकी बात हो रही है, ग्रेट इंडियन bustard की बात हो रही है। हमने चैप्टर में देखा था मराठी में, में नाम ग्रेट इंडियन bustard का मालधोक और हुम है। तो यहाँ पे आपको ग्रेट इंडियन bustard पे क्लिक, टिक कर देना है। सी क्या है, I live in mountainous regions. अब देखो ये अब ए, किसके बारे में बात हो रही है कि मैं पहाड़ी इलाके में रहती हूँ। क्या ये ग्रेट इंडियन bustard की बात हो रही है? नहीं, ये ग्रेट इंडियन bustard के बारे में बात नहीं हो रही है, तो आपको सम अदर बर्ड में क्लिक कर टिक कर देना है, ठीक है। डी क्या, I don't like grasshopper और बीटल्स। अब देखो यहाँ पे क्या बोले कि मुझे ग्रास हॉपर और बीटल जो कि ये कीड़े मकोड़े हैं सब पसंद नहीं है मुझे। ग्रेट इंडियन bustard को तो पसंद है, तो मतलब ये किसी और चिड़िया की बात हो रही है जिसको नहीं पसंद है, तो आपको अदर बर्ड्स में टिक कर देना है। ये क्या, we don't believe in building nest, मतलब कि हम घोंसला बनाने में भरोसा नहीं करते हैं, हम घोंसला बनाने में नहीं मानते हैं। तो ये लोग घोंसला नहीं बनाते हैं, ये लोग अंडे अपने घोंसले में नहीं देते हैं। तो कौन है, ग्रेट इंडियन bustard, हमने चैप्टर में देखा था, तो आपको ग्रेट इंडियन bustard में टिक कर देना है। फिर एफ क्या है, our chick stays with the mother for, sorry, our chick stays with the mother for a period of nearly one year. क्या बोले देखो कि हमारे जो बच्चे हैं अपनी माँ के साथ करीब एक साल तक रहते हैं। तो किसकी बात हो रही है, ग्रेट इंडियन bustard की बात हो रही है, क्योंकि ग्रेट इंडियन bustard के जो बच्चे रहते हैं वो मम्मी के साथ एक साल तक रहते हैं। तो आपको ग्रेट इंडियन bustard में टिक कर देना है। जी के I am the state bird of Maharashtra. अब यहाँ पे क्या बोले कि मैं MAHARASHTRA की स्टेट बर्ड हूँ। कौन है, ग्रेट इंडियन bustard तो नहीं है। ग्रेट इंडियन bustard कहाँ की स्टेट बर्ड है, राजस्थान की है। तो आपको अदर बर्ड में लिख देना है, क्योंकि कोई और bird state bird of MAHARASHTRA है, ग्रेट इंडियन bustard नहीं है। लास्ट में क्या एच में, we have been pushed away from more than ninety percent of our home regions. क्या बोल रहे कि हम लोगों में से नब्बे प्रतिशत जो हमारी संख्या है हमें घर से निकाल दिया गया है, मतलब कि हमारा घर उजड़ गया है, आप बोल सकते हो। तो देखो हमने चैप्टर में देखा था ग्रेट इंडियन bustard अपने बारे में बता रही थी, क्योंकि इंसान की वजह से बाकी रीजन से इनका घर जो है उजड़ गया। ठीक है, अभी आगे देखते हैं, अब आगे क्या है, क्वेश्चन नंबर 6 में हमें क्या दिया गया है, prepare a poster on the need of the conservation of the great Indian bustard. क्या बोले, आपको एक पोस्टर बनाना है, अ, great Indian bustard की रक्षा करने के लिए आपको एक पोस्टर प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो आप देखो इस तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे मिसिंग great Indian bustard, मतलब कि हमारी जो great Indian bustard है वो मिसिंग मतलब ख़त्म होने वाली है। तो आप देखो इस तरीके से कुछ पोस्टर प्रिपेयर कर सकते हो। देखो आपको हाफ दिख रहा है, ऐसे आपको लिखना है। पोस्टर ऐसे ही बनाते हैं, आपको सब उसके बारे में लिखना है कि वो कहाँ की स्टेट बर्ड है, वो क्या खाते हैं, कहाँ पे रहते हैं, उनकी पॉपुलेशन कितनी है, कैसे उनको खतरा है। और नीचे आप देखो और क्या है, और उनको वो किसको अपना दोस्त मानते हैं, कौन से इंसान है जिन्होंने इनकी बहुत मदद की है, और इनको हम कैसे बचा सकते हैं, और इनकी पॉपुलेशन कैसे हम वापस बढ़ा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें लिखनी है, ठीक है। I hope आपको ये पूरा समझ गया होगा कैसे करना है। हम आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में क्या है, देखो यहाँ पर आपको बोल रहे हैं write a short autobiography of any bird और एनिमल ऑफ योर चॉइस। क्या बोले कि आप कोई भी एनिमल या तो बर्ड मतलब जानवर या पक्षी की Autobiography लिखो। तो हम क्या लिखेंगे, I am a tiger. हम टाइगर की Autobiography लिखेंगे। Autobiography क्या होता है, मतलब कि वो जानवर अपनी कहानी खुद बता रहा है। कोई भी, कोई भी इंसान कोई भी चीज़ अगर अपनी कहानी खुद बताता है ना तो उसे Autobiography बोलते हैं। तो उसी तरीके से हम लिखते हैं। तो देखो टाइगर खुद बात करेगा, क्या बोल रहा है, I am a tiger, मतलब मैं एक टाइगर हूँ। I was born in Sundarbans 8 years ago, I had one brother and one sister. और टाइगर क्या बोल रहे हैं, मैं 8 साल पहले सुंदरबन में मेरा जन्म हुआ था, मेरा एक भाई और एक बहन है। My parents specially my mother looked after me very well. और टाइगर क्या बोला है कि मेरे माता पिता खास करके मेरी माता मेरे, मेरी देखभाल बहुत अच्छे से करते हैं। She told me that I had to be very careful for there, uh, for there were humans being called hunters who would try to capture और किल मी। और देखो टाइगर ने क्या बोला कि मुझे ये बोला गया था कि मैं बहुत ज़्यादा केयरफुल रहूँ, बहुत ज़्यादा, अ, आप बोल सकते हो चौकन्ना रहूँ, क्योंकि ह्यूमंस होते हैं जो हंटर्स होते हैं, शिकारी होते हैं, जो हमें पकड़ लेते हैं और हमें मार भी देते हैं। I could not imagine why anyone would want to kill me. और टाइगर क्या बोला कि मैं इमेजिन नहीं कर सकता हूँ, मैं सोच भी नहीं सकता हूँ कि कोई मुझे पकड़ कर मारना क्यों चाहेगा। For I have not harmed anyone, क्योंकि मैंने किसी को नुकसान नहीं पहुँचाया है, उसके बाद भी मुझे कोई क्यों मारना चाहेगा पकड़ के, अगर मैंने किसी इंसान को नहीं नुकसान पहुँचाया है तो। ठीक है, अब आगे क्या है, I was very careful after that. I stayed with my mother for some time, then I wandered off on my own. क्या बोले कि ये सब कारण, कारणों से जो शिकारी जंगल में आते हैं उनकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा चौकन्ना रहता था। मैं अपनी माँ के साथ कुछ टाइम तक रहा, उसके बाद मैं खुद घूमना इधर उधर शुरू किया। One day I saw a goat near a tree. क्या बोले, मैं एक दिन मैंने एक बकरी को एक पेड़ के पास देखा। I was very hungry and forgot all the advice that my mother had given me.
और क्या टाइगर बोल रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा हंग्री था, बहुत ज़्यादा भूखा था और मैं सारी चीज़ें, सारी जो एडवाइस मम्मी ने मुझे दिया था, मैं सब भूल गया। I ran towards the goat but suddenly I felt something pull my leg. Tiger क्या बोल रहा है? मैं दौड़कर उस बकरी की तरफ गया उसको खाने के लिए, लेकिन तभी अचानक किसी चीज़ ने मेरा पैर खींचा और क्या हुआ, I fell into a pit, a trap. और ये क्या बोल रहा है कि मैं अचानक से एक ट्रैप, एक जाल में गिर गया। I believe it is called, और क्या बोल रहा है वो कि आ, मुझे, मैं यकीन करता हूँ इसे यही बोला जाता है। I was pulled out after some time and taken to a circus. और टाइगर क्या बोल रहा है, कुछ समय बाद मुझे बाहर निकाला गया और मुझे सर्कस में लेके जाया गया। Fortunately my master at the circus was a kind man and treated me well. Tiger क्या बोल रहे हैं, खुशकिस्मती से जो मेरा मास्टर था सर्कस में वो बहुत अच्छा इंसान था, उसने मुझे मेरी अच्छे से देखभाल किया, मेरे साथ बहुत अच्छे से पेश आया। All I had to do was go into the ring and do some tricks in front of people. Tiger क्या बोल रहे हैं, मुझे क्या काम करना था, लोगों के सामने जाना था रिंग, रिंग में और मुझे कुछ ट्रिक्स दिखाने थे। Then I would get lots to eat and plenty of time to sleep. क्या बोले, और उसके बाद मुझे बहुत सारा खाना मिलता था और बहुत सारा समय सोने के लिए मिलता था। ठीक है, अब आगे क्या है देखो यहाँ पर last paragraph, this went on for a few years. क्या बोल रहे कि ये कुछ सालों तक चलता रहा। Then I began to grow old and the owner of the circus told my master to get rid of me. क्या बोल रहे कि उसके बाद क्या हुआ, मैं धीरे धीरे अब बूढ़ा होना शुरू हो गया। जो ओनर था, जो सर्कस का मालिक था, उसने क्या बोला कि अब इससे छुटकारा, हम इससे छुटकारा पाते हैं क्योंकि ये बूढ़ा हो चुका है, ये कोई काम नहीं कर पा रहा है। My master had tears in his eyes but I knew he was helpless. क्या बोले कि मैं, जो मेरा मास्टर, टाइगर क्या बोल रहा है, जो मेरा मास्टर था उसके आंखों में आंसू आ गया था, लेकिन मुझे पता था वो हेल्पलेस है, वो लाचार है। He took me to a forest and let me free. और टाइगर क्या बोल रहा है कि वो मुझे एक जंगल में लेके गया और मुझे आज़ाद कर दिया उसने। I I am still living in in this forest. और टाइगर क्या बोल रहा है कि मैं आज भी उसी जंगल में रहता हूँ जिस जंगल में मुझे मास्टर ने छोड़ा था। There is enough to eat but I do not have any friends. तो टाइगर क्या बोल रहा है कि जंगल में खाने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन मेरा कोई दोस्त नहीं है, क्योंकि जो टाइगर है वो बचपन से सर्कस में रहा है, तो बचपन से अगर वो जंगल में रहता तब उसके दोस्त रहते, तो सर्कस में रहने की वजह से उसका कोई भी दोस्त जंगल में नहीं है। I am getting weak and old and wonder what will happen when I can, when I can no longer hunt. और टाइगर क्या बोल रहा है कि अब मैं बूढ़ा और कमज़ोर होते जा रहा हूँ और मैं ये सोच रहा हूँ कि क्या होगा जब मैं शिकार नहीं कर पाऊँगा, हंट नहीं कर पाऊँगा, तब क्या होगा। Well I will worry about the about that when the time comes. Tiger क्या बोल रहा है कि चलो जब वो समय आएगा तब उस समय को देखा जाएगा। Till then let me enjoy this wonderful meal. और टाइगर क्या बोल रहा है कि तब तक के लिए मैं ये जो वंडरफुल, जो वंडरफुल मील है, जो ये बहुत ही लजीज खाना है, इसे इंजॉय करता हूँ, ऐसा टाइगर ने बोला। ठीक है, तो ये हो गई टाइगर की Autobiography.
अब देखो क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, आपको क्या पूछ रहे हैं? Make a list of the channels available on your TV under the following categories क्या बोल रहे हैं? कि आपको लिस्ट ऑफ़ चैनल बनाना है जो ये कैटेगरीज में आते हैं क्या? न्यूज़ में जो आते हैं एंटरटेनमेंट में जो आते हैं स्पोर्ट्स में जो आते हैं movies music etcetera which are the channels on which you can watch programs on animals wild life conservation of environment etcetera तो और क्या बोल रहे हैं? कौन कौन से चैनल है जिस पर आप जानवरों के बारे में न्यूज़ जानवरों के बारे में इंफॉर्मेशन देख पाते हो? तो देखो यहाँ पर हमारे न्यूज़ चैनल कौन कौन से है? डी डी नेशनल है और हमारा जिसमें हम जानवरों के बारे में जानकारी निकालते हैं वो क्या नेशनल ज्योग्राफिक है, डिस्कवरी है एंड एनिमल प्लेनेट है। और देखो अगर आप देखोगे न्यूज़ में कौन कौन सी आ गए न्यूज़ में आप अगर देखोगे आज तक है, जी न्यूज़ है, एन डी टी वी है, न्यूज़ एटीन है, ये सारे प्रोग्राम्स है जिस पर न्यूज़ दिखाया जाता है। और एंटरटेनमेंट में कौन कौन सा है? जी सिनेमा, स्टार गोल्ड और जी टी वी, ये सारे एंटरटेनमेंट में। स्पोर्ट्स में कौन से? स्टार स्पोर्ट्स, ऐसे स्टार स्पोर्ट्स है और और भी बहुत सारे चैनल है, आप देखोगे आपको मिलेंगे, ठीक है। मूवीज़ में भी देखो स्टार गोल्ड पर मूवीज़ आती है, स्टार मूवीज़ करके भी है, उस पर भी मूवीज़ आती है, तो ये सारे मूवीज़ के चैनल है। म्यूज़िक में कौन कौन से आएँगे? म्यूज़िक में आएँगे देखो आपको, म्यूज़िक में आपको Zoom, M T V, nine X M, ये सारे चैनल है जो म्यूज़िक के हैं। ओके, तो अभी चलो आगे चलते हैं, आगे देखते हैं हमें क्या है। नाइन्थ में हमें क्या दिया गया है? लैंग्वेज स्टडी क्या है? Identify the following from the list given in the box below. क्या है? Nouns, four nouns, four verbs, four adjective, four adverb, four pronouns. ये हमें आइडेंटिफाई करना है नीचे जो बॉक्स में दिया गया था। तो देखो नाउन्स में क्या क्या है? ह्यूमन, मतलब किसी भी चीज़ का नाम रहता है उसे हम नाउन बोलते हैं। तो ह्यूमन एक इंसान को बोलते हैं, तो ये नाम है एक, ये नाउन है। फिर एग, ये भी एक नाम है, नाउन है। चिक जो मुर्गी का बच्चा रहता है ये भी एक नाम है, तो नाउन है। और लेटर, ये भी एक नाम है, तो नाउन है। मतलब किसी भी चीज़ को जिस नाम से हम बुलाते हैं उसे हम नाउन बोलते हैं, ठीक है। वर्ब, देखो वर्ब क्या होता है? जो एक्शन, जिस वर्ड में एक्शन हो, जहाँ पे हमें एक्शन के बारे में मालूम पड़ता है कि ये वर्ड एक्शन के बारे में हमें बता रहा है, तो उस वर्ड को हम क्या बोलते हैं? वर्ब बोलते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है आपको प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट मतलब क्या होता है? रक्षा करना, तो ये एक्शन है। अराइव, अराइव मतलब क्या आप बोल सकते हो पहुँचना, तो ये भी है हमारा एक्शन। फिर क्या है? किल, किल मतलब मारना, तो ये भी एक्शन है। नीड मतलब ज़रूरत, ये भी एक्शन है, वर्ब रहेगा हमारा, ठीक है। तो ये सारे वर्ब है। एडजेक्टिव क्या रहता है? देखो किसी भी चीज़ की क्वालिटी, किसी भी, समझ लो आपको कोई बोल रहा है कि आपका नाम समझ लो, नाम नहीं लेते, चलो समझ लो you are a good boy, you are a good boy, तो आपकी क्वालिटी क्या है? गुड, मतलब आप अच्छे हो, ठीक है। तो किसी भी इंसान की किसी भी चीज़ की क्वालिटी को हम बोलते हैं एडजेक्टिव। तो हमारा एडजेक्टिव क्या आ जाएगा? हैप्पी हमारा एडजेक्टिव है, मतलब खुश। और अफ्रेड मतलब डर, डरा हुआ, तो ये हमारा एडजेक्टिव है। गुड हमारा एडजेक्टिव है। स्पेशल ये हमारा एडजेक्टिव है। तो ये सारे एडजेक्टिव है क्योंकि ये क्वालिटी है। तो देखो अभी आगे हमें एडवर्ब, एडवर्ब में देखो क्या है? डायरेक्टली, डायरेक्टली एडवर्ब है हमारा, टुगेदर एडवर्ब है, अवे एडवर्ब है और स्लोली एडवर्ब है, ठीक है। प्रोनाउन, देखो प्रोनाउन यहाँ पे हमें दिया गया। प्रोनाउन क्या होता है? जो नाउन की जगह हम यूज़ करते हैं उसे हम प्रोनाउन कहते हैं, ठीक है। नाउन क्या होता है? नाम होता है। प्रोनाउन क्या होता है? जो नाम की जगह यूज़ करते हैं। जैसे कि मैं हिंदी में आपको बताता हूँ, तुम इधर आओ, तो हम आपके नाम की जगह क्या यूज़ करेंगे? तुम। तो तुम क्या हो गया? प्रोनाउन हो गया। वैसे you come here बोलते हैं ना, you come here, तो यू क्या है? You pronoun है, ठीक है। तो जो नाउन की जगह यूज़ हो रहा है, अगर मैं आपको बोलता, समझ लो आपका नाम है ऋत्विक, मैं बोलता ऋत्विक इधर आओ, तो मैं आपको नाउन, ऋत्विक नाउन है, आपका नाम इसके लिए नाउन है, लेकिन वही मैं आपको बोलता you come here, तब यू मैं बोल रहा हूँ, नाम नहीं ले रहा हूँ, नाम की जगह मैं कुछ और यूज़ कर रहा हूँ, यू, तो यू होता है प्रोनाउन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा नाउन क्या है? वी मतलब हम, यू मतलब तुम, अस मतलब हम लोग, आई मतलब मैं, तो ये सारे हैं प्रोनाउंस, ठीक है, इसको बोलते हैं प्रोनाउन। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। तो इसके साथ साथ हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। अभी अगला चैप्टर हमारा childrens are going to school, जो मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक आप ये अच्छे से पढ़ लो, इसको रिवाइज कर लो, लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते भी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.